सुप्रभात बच्चों, आज आप लोगों का पाठ है सावले सपनों की याद। सावले सपनों की याद जाबिर हुसैन द्वारा लिखित एक संस्मरण है, जो प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी सालिम अली को समर्पित है। सालिम अली की मृत्यु से दुखी लेखक अपने दुख और अवसाद को इस पाठ में व्यक्त करता है। लेखक ने सालिम अली को पक्षी विशेषज्ञ होने के साथ साथ पर्यावरण प्रेमी भी माना है। लेखक ने बताया कि वे ठीक एक सैलानी की तरह अपने कंधों पर बोझ उठाए पलायन कर गए, परंतु यह उनका आखिरी पलायन था, यानी वो मृत्यु को प्राप्त हुए। वे प्रकृति में ठीक उस पक्षी की तरह विलीन हो गए जो आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो। सालिम अली का मानना था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं। जब सालिम अली की मृत्यु हो जाती है तो ये उनका सफ़र जा रहा था। लेखक ने कहा कि ठीक प्रकृति में उसी प्रकार विलीन हो गए जिस प्रकार से एक पक्षी आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसता है, उनकी मौत हो जाती है। सालिम अली को ये दुख भी था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखते हैं, वे झरने, पहाड़ों, जंगलों को भी इसी दृष्टि से देखते हैं। ऐसे में वे उनके मधुर संगीत का अनुभव नहीं कर पाते हैं जो प्रकृति में समाया हुआ है। लेखक ने वृंदावन का ज़िक्र भी करते हुए कहा कि भले ही कृष्ण की बचपन की शरारतों को किसी ने नहीं देखा, कब उन्होंने घने पेड़ की छांव में विश्राम किया, कब उन्होंने बांसुरी बजाई, यह कोई नहीं जानता। पर आज भी अगर कोई वृंदावन जाकर नदी के सावले पानी को देखे तो वो कृष्ण की याद दिला देता है। आज भी वृंदावन कृष्ण की बांसुरी के जादू से खाली नहीं हुआ। लेखक का माना कि इतिहास में पता नहीं यह घटना कब हुई, कब कृष्ण ने वृंदावन में जाकर नाना प्रकार की क्रीड़ाएँ की और कब मधुर स्वर में बंसी बजाई। वृंदावन संगीतमय हो उठा और आज जब वृंदावन जाने पर यमुना का सावला पानी देखो तो वो सारे घटनाक्रम की याद दिला देता है। लेखक का मानना था कि कृष्ण की बांसुरी से उत्पन्न जादू से वृंदावन कभी खाली नहीं हो सकता है। ठीक उसी तरह सालिम अली को भी पक्षी प्रेमी के रूप में हरदम याद किया जाएगा। पूर्व समय की याद करते हुए लेखक ने बताया कि वो उम्र के सौवें पड़ाव के करीब थी। यात्राओं की थकान ने उन्हें कमज़ोर कर दिया था और कैंसर जैसी जानलेवा मृत्यु उनकी मौत का कारण बनी। परंतु एक बात स्पष्ट थी कि वे सब मिलकर उनकी आँखों की रोशनी छीनने में सफल नहीं हो पाई, जो पक्षियों की तलाश और उनके हिफाजत के प्रति समर्पित थी। वे अपने जीवन के एकांत क्षणों में भी दूरबीन के साथ पक्षियों को निहारते ही देखे गए। वे उन लोगों में थे जो प्रकृति के प्रभाव में ना जाकर प्रकृति को अपने प्रभाव में लाते हैं। उन्होंने अपना जीवन साथी अपने स्कूल सहपाठी तहमीना को चुना, जिन्होंने हर लम्हे हर समय उनका सहयोग दिया। यहाँ पर लेखक ने कहा कि जिस प्रकार से कृष्ण को याद किया गया, उसी प्रकार सालिम अली को पक्ष प्रेमी के रूप में भी याद किया जाएगा। लेखक ने कहा कि कमज़ोर शरीर वाले सलीम अली की मृत्यु लगभग एक साल की उम्र में हुई थी और यह मृत्यु उनकी कैंसर से हुई थी।
इस उम्र में भी उनकी आँखों की ज्योति थी जो बहुत अच्छी थी, जो पक्षियों की हिफाजत के लिए कटिबद्ध थी। वे अपनी मृत्यु के निकट तक पक्षियों के बारे में जाँच पड़ताल करते रहे। सालिम अली एक प्रसिद्ध वर्ल्ड वॉचर थे। एकांत के क्षणों में भी सालिम अली को प्राकृतिक दृश्यों को देखने में खोए रहते थे। प्रकृति में उनके लिए अपनी हंसती खेलती रहस्यमयी दुनिया थी, जो उन्होंने अपनी जीवन साथी तहमीना की मदद से बनाई थी।